दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जाते हैं कि Amazon का Prime Day event आने वाला है, ये एक sale event होता है जिसमें कि बहुत सारे sellers लाखो करोडों रुपे अर्न करते हैं, एक fact बताता हूँ आपको, last year 2020 में टोटल 209 ऐसे seller से जिनका की स्रिफ एक दिन का sale एक करोड से ज्यादा था, अगर आपको भी अपना sale बढ़ाना है, अगर आपको भी इस sale event में participate करना है, तो मैं अभी आपसे चार important points डिसकस करने वाला हूँ, जो कि आपको ध्यार में रखने हैं और आपको regular follow करना है इन points को, ताकि आप भी इस sale event में participate कर सकते हैं और अपना sale बढ़ा सकते हैं, तो सबसे पहले हम इन 4 points को एक एक करके discuss करते हैं, सबसे पहला point है, आप अपनी inventory को check कीजिए, अगर कोई product आपका out of stock हो गया है, तो उसे restock कीजिए, अगर कोई आपकी inventory inactive है, तो उसे वापिस से reactivate कीजिए, अगर आपका कोई product है, जो अभी तक list नहीं किया हुआ है, तो उस करने के बाद आपको amazon.in की website पे जाना है, जो shopping website है वहाँ पे, और अपने product की details देखना है, कि आपने जो जो details डाली हुए, वो ही कि वो ही details आपका जो website है, वहाँ पे दिख रहा है या नहीं, और आपको as a buyer उसको देखना है, कि as a buyer, क्या इन सब details को देखके, मैं इस product को खर खरीच सकता हूँ या नहीं, अगर आपको लगता है, yes, ये सब अच्छी details है, काफी अच्छा product का description है, काफी अच्छी images है, और मैं इसको खरीच सकता हूँ, तो 101% I am very much sure कि आपका product अच्छा बिकेगा और आपकी listing बहुत अच्छी है, अगर आपको लगता है कि as a buyer मैं इस product को नहीं खरीच सकता क्योंकि इसमें कुछ भी details ही नहीं है, ना images अच्छी है, तो आपको अपनी listing में वापीस से changes करने पड़ेंगे, दूसरा सबसे important point है, आप अपने seller central के home page पे जाईए, वहां ते आपको एक buy box का option दिखता है, उस buy box को देखिए, अगर वापे वो arrow red में ह और नीचे गया हुआ है, तो समझ आना कि आपके जो inventory है, उसकी pricing में कुछ न कुछ problem है, तो आपको जल्दी से जल्दी आपके product चेक करने हैं, और देखना है, अगर किसी भी product का ज़्यादा price है, कोई भी अगर आपका product overpriced है, तो उसको जो market price है, उसके standard के हिसाफ से set कीज और इससे आपका product भी ऊपर चला जाएगा, तीसरा point है, अगर आप FBA कर रहे हो, तो आप अपनी FBA inventory है, उसको check कीजिए, अगर आपकी कोई भी inventory out of stock या पिर जिसके कम units बचे है, तो उसको फटाफट से restock कीजिए, आप जल्दी से जल्दी एक shipment बना दीजिए, shipment कैसे बनान है, already मैंने video बना हुआ है, आपको description से उसका video का link मिल जाएगा, तो आप वो video देख सकते हैं और अपना shipment बना सकते है, चौता और सबसे important point आपको अपने products पे advertisement रन करने पड़ेगे, आप sponsored ad चला सकते है, sponsored brand चला सकते है, आप lightning deals create कर सकते है, आप coupons create कर सकते है, lightning deals आपको आती ज्यादा benefit देता है, prime day sale के दिन, lightning deals actually amazon recommend करता है आपके products आपको कि आप इन products पे lightning deals चला सकते है, तो हर product eligible नहीं होता और हर seller eligible नहीं होता है lightning deals के लिए, अगर आप eligible हो तो भी आप lightning deals को create कर सकते है, अगर आप lightning deals create नहीं कर सकते है, तो आपके पास सबसे best option है, आप coupons create कर सक सकते है, coupons कैसे create करने हैं, आपको कल ही इस पे video मिल जाएगा, ये coupons जो रहते हैं, ये भी बहुत ही अच्छा आपको sale देते है, prime day event के दिन, इसके अलावा sponsored ads कैसे create करना है, already मैंने video बना है, आप i button से click करके video देख सकते हैं, I hope ये जानकारी आपको बहुत अच्छी लगी ह और आपके business में ये value एड़ करेगी, ताकि आपका business और sale दोनों grow हो सके, video को like करने के साथ साथ channel को subscribe कर लिजे, आज के लिए इतना ही, thank you very much.